Today we discuss about the conductivity of the semiconductor. Conductivity का मतलब होता है कंडक्शन। कंडक्शन क्या होता है? जब हमारे चार्ज कैरियर्स क्या होते हैं, मूव करते हैं। चार्ज कैरियर्स मूव करेंगे जब हम उनके ऊपर फोर्स अप्लाई करेंगे, it's mean electric field apply करेंगे। देखते हैं, जैसे हमने देखा था ड्रिफ्ट मोबिलिटी में, पिछले लेक्चर हमने मोबिलिटी में देखा था। मोबिलिटी का मतलब भी क्या होता है, मूव। वो कब करा था? जब हमने इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई की थी। ये हमारा क्या है, कोई भी सेमीकंडक्टर, इसमें क्या है, हमने कोई भी पहले टेम्परेचर दिया, टेम्परेचर देने के बाद इसमें लैटिस वाइब्रेशन हुआ, लैटिस वाइब्रेशन होने के बाद इसमें क्या है, हमारे इलेक्ट्रॉन्स क्या हो गए, इलेक्ट्रॉन और होल हमारे फ्री हो गए। इन्हें डायरेक्शन प्रोवाइड कराने के लिए, मूव कराने के लिए हमने क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड कोई भी हमने क्या है, एक बैटरी से कनेक्ट किया। हमने यहाँ इसे बैटरी से कनेक्ट किया। बैटरी कनेक्ट करने के बाद इधर क्या है, एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया, इसके अक्रॉस एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया। इट्स मीन इसे एक इलेक्ट्रिक फील्ड मिल गई। यहाँ पर इसमें क्या है, हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो गई। तो इसमें क्या है, positive to negative electric field apply करेगी, इसके अपोजिट डायरेक्शन में हमारे क्या है, इलेक्ट्रॉन्स अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर हमारे क्या है, चार्ज कैरियर्स मूव करना स्टार्ट हो गए। इट्स मीन हमारी कंडक्टिविटी स्टार्ट हो गई, कंडक्शन होने लगा। अब देखते हैं वेल वो हम क्या है, वैलेंस बैंड के अकॉर्डिंग देखते हैं। तो हमने, हमें पता है वैलेंस बैंड में क्या होता है, अगर हमारा टेम्परेचर क्या है, ज़ीरो केल्विन टेम्परेचर, तो सारे इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पर मिलेंगे, वैलेंस बैंड में मिलेंगे। और कंडक्शन बैंड हमारी क्या मिलेगी, एम्प्टी मिलेंगे। हमने टेम्परेचर बढ़ाया तो हमारे वैलेंस बैंड के इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पर चल जाएंगे, हिल हमारे कंडक्शन बैंड में चले जाएंगे। तो ये क्या हो, इसमें हमारे क्या हो जाएंगे, इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे। तो इस, अब हम देखते हैं कंडक्शन बैंड की डेंसिटी क्या होगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होगी, हमने मान लिया एन है। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कंडक्शन बैंड की कितनी है, एन है, और वैलेंस बैंड की होल डेंसिटी कितनी है, पी है। ओके, तो टोटल चार्ज कितने हो जाएंगे, इसमें टोटल चार्ज हमारे एन ई हो जाएंगे, इसमें टोटल चार्ज जो अवेलेबल हो जाएंगे वैलेंस बैंड में वो पी ई हो जाएंगे। हमें पता है, हमने ट्वेल्थ क्लास में करंट पढ़ा था। करंट क्या होता है, करंट होता है हमारा V D E N A, मतलब कि वीना, वीना की टर्म में पढ़ा था शॉर्ट फॉर्म। तो वी क्या था यहाँ, ड्रिफ्ट वेलोसिटी, ई क्या था हमारे चार्ज, एन क्या था डेंसिटी, ए क्या था उसका एरिया। तो इसमें कितना हो जाएगा हमारा करंट, इसमें हो जाएगा ड्रिफ्ट वेलोसिटी वी एन, क्योंकि हमारे क्या है, इसमें क्या है, चार्ज कैरियर्स क्या है, इलेक्ट्रॉन, तो V N E N A, इसका मतलब इसका एरिया, इसकी डेंसिटी, इसका चार्ज, इसका मतलब ये क्या है, total charge, total charge available, velocity और एरिया। फिर इसमें क्या है, टोटल चार्ज कितना, इसकी इसकी ड्रिफ्ट वेलोसिटी कितनी है, V P, total charge available कितना है, पी ई, और एरिया कितना है, ए। ओके, जब हम इसे क्या है, करंट को जब हम डिवाइड कर देते हैं किससे, एरिया से डिवाइड कर देते हैं, तो हमारी क्या है, करंट डेंसिटी मिल जाती है। अगर हम इसे भी डिवाइड करेंगे ए से तो हमें क्या है, करंट डेंसिटी मिल जाएगी। तो ये करंट डेंसिटी किसकी होगी, इलेक्ट्रॉन की। करंट डेंसिटी इलेक्ट्रॉन की। ये करंट डेंसिटी किसकी हो जाएगी हमारी? इलेक्ट्रॉन की। और ये हमारी करंट डेंसिटी किसकी होगी हमारी? होल की। ये करंट डेंसिटी हमारी होगी होल की। तो हमें यहाँ से क्या मिला? वी एन ई एन और यहाँ से हमें क्या मिला? वी पी पी ई। देखो यहाँ से देखते हैं हम, इसमें क्या है, हमारी करंट डेंसिटी कितनी आ गई थी हमारी? वी एन एन ई। और अगर हमारा करंट डेंसिटी हमारी ये है तो हमारा वो और हमें पता है current density per unit electric field क्या होता है, हमारी कंडक्टिविटी होता है। Current density V N E N हो जाएगी। करंट डेंसिटी कैसे निकाली? करंट पर यूनिट एरिया करके। फिर उसके बाद current current density per unit electric field हमारी V N E N per unit electric field. और मोबिलिटी हमने पीछे ही पढ़ा था, मोबिलिटी क्या होता है? V N per unit electric field. तो ये क्या हो जाएगी? N E mu E. Just similar as हम क्या निकालेंगे? होल की। होल की हमने निकाली थी, होल की निकाली थी, होल की हमारी कितनी आई थी? जो होल की हमारी करंट डेंसिटी आई थी वो कितनी आई थी? म्यू पी ई पी हो जाएगी। और current density per unit electric field कितनी होती है? हमारी कंडक्टिविटी होती है, तो म्यू पी, तो इसे भी हम मोबिलिटी को चेंज करेंगे तो म्यू पी ई पी हो जाएगी। ये किसकी है? होल की। और हमें पता है सेमीकंडक्टर में जो कंडक्शन होता है वो दो चार्ज कैरियर्स की वजह से होता है, एक इलेक्ट्रॉन की वजह से और होल की वजह से। टोटल कितना हो जाएगा? इन दोनों का समीशन ही हो जाए। और हमें पता है और प्योर सेमीकंडक्टर में क्या होता है, हमारा करंट वो जो होता है चार्ज कैरियर्स की डेंसिटी होती है इलेक्ट्रॉन और होल की, वो क्या होता है? इक्वल होते हैं, उसे एन ई के इक्वल लेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा? N N I N I common, तो अंदर क्या रह जाएगा? E mu N E mu P हो जाएगा। तो हमारा क्या हो जाएगा? प्योर सेमीकंडक्टर की कंडक्टिविटी ये होता है। और कंडक्टिविटी अब हमारी दो फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, एक तो हमारे क्या किस पर डिपेंड करती है? टेम्परेचर पर, एक हमारी डिपेंड करती है डोपिंग पर। अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे, हमने पीछे मोबिलिटी में देखा था, अगर हम क्या है टेम्परेचर बढ़ाते हैं, टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो इलेक्ट्रॉन हमारे क्या है ज़्यादा से ज़्यादा कंडक्शन बैंड में जाएंगे, कंडक्शन बैंड में ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो इनके पास मूव करने के लिए हमारे क्या है स्पेस कम हो जाता है। तो अगर हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो हमारी मोबिलिटी क्या होती है? घटती है। बट हमारी क्या है, अगर मोबिलिटी मोबिलिटी तो घटती है, बट यहाँ पर जो कंसंट्रेशन होती है, जो हमारी ये होती है इलेक्ट्रॉन्स की कंसंट्रेशन होती है, वो क्या हो जाती है हमारी बढ़ जाती है। तो हमारा क्या होता है, ये क्या है कंसंट्रेशन टर्म इतनी बढ़ती है कि ये इसको डोमिनेट कर देता है, मोबिलिटी को डोमिनेट कर देता है। और टेम्परेचर बढ़ाने के बाद कंसंट्रेशन बढ़ती है तो हमारी कंडक्टिविटी भी क्या होती है, बढ़ती है। ओके, सेकंड आता है हमारा डोपिंग पर। अगर हम हैवीली डोप्ड करेंगे और टेम्परेचर बढ़ाएंगे और हैवीली डोप्ड करेंगे तो हमारे सेमीकंडक्टर क्या होएगी, सेमीकंडक्टर की कंडक्टिविटी क्या होती है, घटती है। हर दो ही फैक्टर पर डिपेंड करती है, एक हमारी किस पर, टेम्परेचर पर, दूसरा हमारे किस पर कर रही थी, डोपिंग पर कर रही थी। तो टेम्परेचर पर हमने क्या टेम्परेचर बढ़ाया, मोबिलिटी घटेगी, बट चार्ज कैरियर की कंसंट्रेशन बढ़ेगी, कंसंट्रेशन इतनी बढ़ेगी कि वो उसको मोबिलिटी को क्या होता है डोमिनेट कर देगा तो हमारे टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो हमारे क्या होगी कंडक्टिविटी हमारी बढ़ जाएगी।